अगर आ, किसी स्टूडेंट का सिग्नल वीक होता है, लॉस होता है या मैं डिस्कनेक्ट हो जाता हूँ तो प्लीज़ मुझे इमीडिएटली कॉल या मैसेज करके बता दें। सॉरी मैसेज ही कर दें, ज़्यादा बेटर रहेगा, कॉल ना करें, क्योंकि मैं भी अपना फ़ोन से ही अभी कनेक्टेड हूँ वाईफाई के थ्रू, तो हो सकता है थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आएगी। चलिए शुरू करते हैं। अब ABO blood group system tube method हम लोग कर रहे थे, जिसमें प्रिंसिपल मैंने आपको बता दिया है किस तरीके से ये काम करता है। लेजर पॉइंट फिर से यूज कर लेते हैं जिससे आपको दिखाने में शो होगा। स्क्रीन प्रॉपरली सबको दिख रही है, कोई इश्यू तो नहीं है? एक बार प्लीज मुझे बता दें।
Yes sir.
और जो ऑनलाइन ये यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ कि आप लोगों को वीडियो कैसी लग रही है। आगे बढ़ते हैं ABO blood group system tube method में। तो ट्यूब मेथड में अब ये देखिए, ये है हमारा ट्यूब मेथड। ब्लड ग्रुपिंग में जब क्रॉस मैचिंग की जाती है तो कॉन्सेप्ट क्या होता है क्रॉस मैचिंग का? अब लेजर पॉइंट से आप देखिएगा कि क्या कॉन्सेप्ट है। जैसे मैंने बताया था रानी और आशा का एग्जाम्पल लेके कि कैसे कैसे लिया जा रहा था। तो एक है आपका डोनर, यानी ये हो गया ब्लड जो पाउच है वो, ठीक है, और एक हो गया पेशेंट जिसको लेना है, यानी आपका ब्लड ग्रुप जिसको लेना होगा वो हो गया पेशेंट प्लाज्मा। तो क्रॉस मैचिंग में जो आपका है कॉम्पैटिबिलिटी टेस्ट देखा जाता है, तो कैसे आपका ब्लड कॉम्पैक्टेबल है कि नहीं है या इनकॉम्पैक्टेबल है, उसको देखने के लिए एक ये एक इमेज के फॉर्म में मैं लेके आया हूँ। तो सबसे पहले हम इसको समझते हैं कि भाई डोनर से हमने ब्लड लिया, क्या लेना है डोनर से? रेड सेल्स लेने हैं, आरबीसीज लेने हैं, और पेशेंट वाले से प्लाज्मा लेना है क्योंकि उसके अंदर क्या प्रेजेंट है? एंटीबॉडी प्रेजेंट है। अब याद करो जब आप ब्लड ग्रुप पढ़ रहे थे अभी थोड़ी देर पहले, तो उसमें क्या देख रहे थे? उसमें यह देख रहे थे कि हमारे ब्लड के अंदर आरबीसी के सरफेस पे एंटीजन प्रेजेंट होता है और वहीं उसी ब्लड में, सेम ब्लड ग्रुप में प्लाज्मा के अंदर एंटीबॉडी प्रेजेंट होता है। तो जब आप कॉम्पैटिबिलिटी टेस्ट करते हैं तो आपने जिसको, जिसका ब्लड चढ़ाना है उससे आपने लिया सेल, और जिसको ब्लड चढ़ाना है उसका आपने लिया प्लाज्मा, ठीक है। अब यही है आगे for, formation, forward, reverse, Coombs, direct, indirect, ये सारा आगे टेक्निकल वर्ड से आप पढ़ोगे समझोगे। अभी कॉम्पेटिबिलिटी की बात कर लें तो कॉम्पेटिबिलिटी में डोनर से लिया हमने आरबीसी और पेशेंट से लिया प्लाज्मा। तो आपने इसमें देखो रिएक्शन कैसी हो रही है, आरबीसी के ऊपर एंटीबॉडी का बाइंडिंग नहीं हो रहा है, ठीक है। एंटीबॉडी क्या है? अलग अलग ही है, इसका मतलब इसके अंदर कोई रिएक्शन फॉर्मेशन नहीं हुआ, और यही इसी का मतलब यही चीज शो करता है कि सैंपल क्या है, कॉम्पैक्टेबल, कॉम्पैक्टेबल है, मतलब ये सैंपल चढ़ाया जा सकता है डोनर का। बोलो इतनी बात समझ में आ गई आपको?
विनीत समझ में आई?
जी सर।
इधर से आशा, रानी, प्रिया,
Yes sir.
चलो ठीक है। ओवरडोज तो नहीं हो रहा ना क्लास का?
नहीं सर।
सब लोग बता दें भाई, अगर इंटरेस्ट आ रहा है, मजा आ रहा है पढ़ने में तो कंटिन्यू करेंगे, और अगर नहीं आ रहा होगा तो नेक्स्ट क्लास के लिए छोड़ देंगे।
चलने दो सर।
चलने दो। इधर से विनीत ने बोल दिया चलने दो। अंजलि,
सर चलने दो।
ओके। रानी, आशा,
जी सर।
चलने दो, ठीक है। प्रिया, अरे भाई <laughs> माइक को एक काम किया करो प्रिया, जब बोलना होता है ना तो हेडफोन निकाल लिया करो आप। <laughs> हाँ जी प्रिया, चलने दें? यस सर, चलो ठीक है। तो अब कॉम्पेटिबिलिटी टेस्ट में देखा, इसमें अभी हमने कोई केमिकल नहीं डाला है, कोई एंटीजन नहीं डाला है। कंपेटेबल देखने के लिए हमने क्या किया, डोनर के आरबीसी ले लिए और पेशेंट का प्लाज्मा ले लिया, आपस में मिक्स करके देख लिया कि एग्लूटिनेशन कोई एंटीबॉडी रिएक्शन तो नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हुआ, बिल्कुल एज it is sample दिख रहा है, इसका मतलब ये सैंपल पेशेंट को चढ़ाया जा सकता है। ये तो हो गया कंपेटेबल। अब नॉन कंपेटेबल होगा तो कैसा होगा, ये आपस में देखो, यहाँ पे आप देख रहे हो जहाँ मेरा लेजर पॉइंटेड है, आपस में इसने आरबीसी सेल को जोड़ना शुरू कर दिया, ठीक है। तो क्या होगा, आरबीसी सेल जुड़ेगा तो क्लंपिंग्स हो जाएँगी, यानी एग्लूटिनेशन फॉर्म हो जाएगा। और अगर आपके ब्लड में एग्लूटिनेशन फॉर्म हो गया तो वो फ्लो नहीं कर पाएगा, फ्लूइडिटी जो है, जिसे हम फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू बोलते हैं, उसका फंक्शन ही नहीं हो पाएगा। तो ये क्या हो गया, इनकम्पैटिबल हो गया। तो कंपैटिबिलिटी टेस्ट कैसे किया जाता है भाई, हमने क्या किया, सेल लिया, प्लाज्मा लिया, दोनों को मिक्स किया, ये दोनों अलग-अलग लोगों के हैं, ठीक है। तो दोनों को मिक्स किया, देखा अगर रिएक्शन हो गई तो हमने बोल दिया भैया कंपैटिबल नहीं है, और अगर रिएक्शन नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ, एज it is रह गया, जैसे था वैसे का वैसे ही रह गया सैंपल, तो नॉन रिएक्टिव हो गया, नॉन रिएक्टिव, नॉन एग्लूटिनेटेड हो गया, तो वो हो गया कॉम्पैटिबल कि वो चढ़ाया जा सकता है। अब आ जाते हैं कि भाई ये तो हो गया एग्लूटिनेशन और नॉन एग्लूटिनेशन भी तो देखना है कि क्या एग्लूटिनेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कॉम्पैटिबल में एग्लूटिनेशन कैसे चेक किया जाए, हमें ये पता लगाना होता है। तो क्या किया,
सर अभी अभी आपने सर पिछली वाली इमेज दिखाई, उसमें सर दिखाया जा रहा है कि दोनों मिक्स किए जाते हैं तो हमें दिखेगा कैसे सर?
माइक्रो देखो जब आप लोगे तो एग्लूटिनेशन शो होता है ना, कैसे दिखाई देता है स्लाइड के अंदर एग्लूटिनेशन?
अच्छा स्लाइड देखनी है।
हाँ नहीं, ये टेस्ट ट्यूब देखने आप आगे दिखेगा आपको, ये तो एक डायग्राम इमेज के हेल्प से मैंने आपको दिखाया कि इस तरीके की एग्लूटिनेशन, एग्लूटिनेशन कैसे दिख रही थी स्लाइड में, वैसी ही दिखाई देगी आपको टेस्ट ट्यूब में भी क्लंपिंग्स।
ठीक है, ट्यूब में भी वैसा ही क्लंपिंग्स दिखाई देगा। आगे आप स्टेप जब देखोगे, अभी तो एक ओवरव्यू समझो कि हमने कैसे कैसे कॉम्पैटिबल टेस्ट किया, कैसे करना है हमें, वो अभी बता रहा हूं। जब आगे बढ़ोगे तो अब देखो, रेसिपिएंट सीरम मतलब जिसको लेना है उसका दो ड्रॉप सीरम ले लिया, ठीक है। फिर डोनर यानी जिसका ब्लड जो दे रहा है उसका क्या किया, एक ड्रॉप आरबीसी ले लिया। क्लियर हो गया। जब इसको आपस में मिक्स किया और एक घंटे के लिए इसको इंक्यूबेट करेंगे, ठीक है, एक घंटे के लिए जब इंक्यूबेट करेंगे तो ये आपस में क्या होगा, अगर रिएक्टिव होगा तो जुड़ जाएगा, अगर नॉन रिएक्टिव होगा तो नहीं जुड़ेगा। जब किया उसके बाद हमने क्या करना है, इसको वॉश भी करना है, ठीक है, तीन बार वॉश करेंगे। अब वॉश का करने का क्या तरीका होता है एक बार समझ लें। वॉश करने का जो तरीका होता है वो ये होता है कि आप क्या करते हो, नॉर्मल सलाइन के हेल्प से अपने मिक्स्ड सॉल्यूशन में डाल के उसको सेंट्रीफ्यूज करते हो 1000 आरपीएम पे एक मिनट के लिए, और ये प्रोसेस होता है तीन बार। आपने एक बार 1000 आरपीएम पे आ, उसमें नॉर्मल सलाइन डाला और उसको सेंट्रीफ्यूज किया, फिर क्या किया, आरबीसी सेल्स नीचे डिपॉजिट हो गए और अदर कंपोनेंट ऊपर फ्लो करने लगे सुपरनेटेड फॉर्म में, आपने उसको डिस्कार्ड कर दिया। फिर आपने नॉर्मल सलाइन डाला, फिर उसको घुमाया, फिर उसको डिस्कार्ड कर दिया, फिर नॉर्मल सलाइन डाला, फिर घुमाया, फिर डिस्कार्ड कर दिया, तो क्या होगा, आपका वो सेल वॉश हो जाएगा। क्लियर हो गया?
जी सर।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर क्या करना है, add two drop of A H G. आपने ए एच जी का जो है वो दो ड्रॉप डाला, ठीक है, और आपने सेंट्रीफ्यूज किया। अब सेंट्रीफ्यूज करने के बाद आपको दो चीजें दिखाई देंगी। देखो अब जो विनीत आप पूछ रहे थे कि सर देखेंगे कैसे, तो ये देखो एग्लूटिनेशन नो कॉम्पैटिबिलिटी, मतलब इसके अंदर क्या हुआ, आरबीसी आपस में जुड़ गए, कंपाइल हो गए, तो क्या हुआ, ये आपका जो सैंपल है वो रिजेक्ट हो गया, यानी डोनर से आप रेसिपिएंट को नहीं दे सकते। इतना क्लियर हो गया।
जी सर।
और नो एग्लूटिनेशन यानी कंपैटिबल, दूसरे फेज में दिखाई दे रहा है कि कोई एग्लूटिनेशन शो नहीं हुआ, इसका मतलब ये सैंपल पेशेंट को दिया जा सकता है। अब एक ये इमेज देखो आप, ये वाली पूरी दोनों डायग्राम की, और ये देखो कैसे दिखाई दे रहा था, अभी हमने समझा था इस तरीके से, और ये हो गया हमारा प्रोसीजर। बोलो इतनी बात समझ में आ गई सबको?
जी सर। Yes sir.
चलो, purpose of doing tube method. भाई हम ये चीज स्लाइड से भी तो कर सकते हैं, लेकिन क्या पर्पस है इसका ट्यूब मेथड से करने का? तो इसका जो पर्पस है वो एक ओवरव्यू पर्पस समझ लो कि आपके ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा है उसके अंदर बहुत सारी चीजें थी, एंटीबॉडी के अलावा भी बहुत सारी चीजें थी ना भाई, ग्लूकोज है, फैट्स हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, ठीक है। तो वो सारी चीजें आपको आपके रिएक्शन को इफेक्ट दे सकती है और स्लाइड मेथड में ऐसा कोई तरीका नहीं होता जिससे आप सेल को वॉश कर सकें। इसीलिए ट्यूब मेथड को इंट्रोड्यूस किया गया ब्लड बैंकिंग में। बोलो, इतनी बात समझ में आ गई?
जी सर।
जोर से बोलो।
जी सर।
हम्म, शुक्र है किसी ने जय माता दी नहीं बोल दिया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आ जाते हैं इक्विपमेंट्स एंड रिएजेंट। तो इक्विपमेंट और रिएजेंट क्या है? अब देखो इसमें एक लैंप मैंने दिखा रखा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये लैंप जो है बेसिकली लाइट फोकस करता है और आप इसके अंदर ट्यूब्स को देख सकते हो रख के कि भाई कैसा आपका एग्लूटिनेशन शो कर रहा है। स्क्रीन पे है आपके एंटी ए है, एंटी बी है, एंटी सीरा जिसे हम बोलते हैं, ए आई और बी रेड सेल्स हैं, 9% सलाइन है जो सस्पेंशन सॉल्यूशन है जिससे हम सेल वॉश कर रहे थे। फिर आपकी टेस्ट ट्यूब है, एक, अ, one, uh, twelve by seventy five M M की ट्यूब है। फिर ड्रॉपर है, पिपेट है जिससे आप ड्रॉप करोगे, पिपेट करोगे, सेंट्रीफ्यूज है और एग्लूटिनेशन लैंप या मिरर, ये वाला, ये जो आप देख रहे हो इसको कहते हैं लैंप मिरर। आप इसमें इजीली एग्लूटिनेशन देख पाते हो। इतनी बात क्लियर होगी, आगे बढ़ें।
Yes sir.
Procedure forward grouping. अब आ गया भाई अपना पार्ट फॉरवर्ड ग्रुपिंग का। अभी तक हमने देखा कि कंपेटिबिलिटी टेस्ट कैसे किया गया, हमने चेक कर लिया कि कंपेटेबल है कि नहीं है। अब आ जाते हैं फॉरवर्ड ग्रुपिंग पे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, 2 से 5% का सस्पेंशन सॉल्यूशन बनाना होता है ऑफ वॉश्ड आरबीसी, ठीक है। वॉश्ड आरबीसी का आपको सॉल्यूशन बनाना है। वॉश्ड आरबीसी का मतलब क्या है, सेल को वॉश करना, उसमें से प्लाज्मा और अदर कंपोनेंट्स को रिमूव करना, यानी एंटीजन ही रहना चाहिए, यानी रेड सेल पे जो एंटीजन है सिर्फ वही वही चाहिए हमको और बाकी एंटीबॉडी या कंपोनेंट्स नहीं चाहिए। तो उसके लिए क्या करेंगे, फॉरवर्ड ग्रुपिंग के लिए सबसे पहला होता है prepare 2 to 5% cell suspension of washed RBC from the individual to be tested using 9% saline as a diluent. मतलब वही सेल वॉश करने के लिए जो डिस्टिल वाटर आप यूज कर रहे हैं, बेसिकली आप सलाइन वाटर भी यूज कर सकते हैं उसके लिए। डिस्टिल वाटर कह रहा हूँ, sorry, saline solution, NS, normal saline जो हम यूज करते हैं वॉश के लिए। अगर मैंने डिस्टिल वाटर बोल दिया हो इससे पहले तो, अ, प्लीज उसको, अ, रिमूव कर लें, डिस्टिल वाटर यूज नहीं होता, नॉर्मल सलाइन यूज किया जाता है वॉशिंग के लिए। मैंने नॉर्मल सलाइन ही बोला था, थोड़ा मैं भूल रहा हूं। हम्म, अंजलि राजपूत जी,
Sir.
वॉशिंग के लिए मैंने क्या कौन सा बताया था? नॉर्मल सलाइन बताया था, डिस्टिल वाटर बताया था?
Normal saline sir.
चलो सुन रहे हो इसका मतलब, बढ़िया बात है। फिर आ जाओ, फिर लेते हैं हम लेबल टू ट्यूब्स। दो ट्यूब हमें लेनी है, उसको लेबल करना है और आइडेंटिकल ट्यूब लेनी है पेशेंट और आ, जिसका पेशेंट और डोनर दोनों के नाम से लेबल किया जाएगा और उस ट्यूब को लेबल करेंगे हम ए और बी के नाम से, यानी ट्यूब ए और ट्यूब बी। और उसमें क्या करना है तो एक एक ड्रॉप एंटी ए और एंटी बी डालना है उसके अंदर, यानी जो आपका अब क्या है रिएजेंट है, एंटी ए का जो रिएजेंट है वो डालना है और एंटी बी का रिएजेंट डालना है। फिर उसमें ड्रॉप, एक एक ड्रॉप दोनों में आपका क्या है सस्पेंशन, जो आपने सेल सस्पेंशन बनाया था दो से पांच परसेंट का, जो क्या था आरबीसी वॉश्ड सस्पेंशन था, वो डालोगे आप एक एक ड्रॉप दोनों ट्यूब में, यानी एंटी ए वाली ट्यूब में भी और एंटी बी वाली ट्यूब में भी। फिर जेंटली उसको शेक करोगे यानी मिक्स करोगे और उसको पंद्रह से बीस सेकंड के लिए, ठीक है, थ्री थाउजेंड आरपीएम पे आप उसको रन करोगे, यानी पंद्रह सेकंड और बीस सेकंड इन दोनों के बीच का टाइम लोगे और उसको तीन हजार आरपीएम पे उस ट्यूब को रोटेट कराओगे, घुमाओगे। तो जब आप उसको घुमाओगे तो उसके बाद आप देखोगे उसकी उसकी बॉटम में, ठीक है, कि एग्लूटिनेशन शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर एग्लूटिनेशन शो हो गया इसका मतलब क्या है, वो ब्लड ग्रुप ए है, अगर ए में हुआ तो ए है और बी ट्यूब में हुआ तो बी है। ठीक है, इतनी बात बोलो समझ में आ गई।
Yes sir.
फॉरवर्ड ग्रुपिंग में कुछ भी नहीं है। क्या किया आपने, cell wash solution, cell suspension बनाया। सेल सस्पेंशन कैसे बनता है, तो आरबीसी सेल लिया और उसको क्या किया आपने, वॉश कर दिया with the help of normal saline, जो कि पॉइंट नाइन परसेंट सॉल्यूशन है। उसके बाद आपने दो ट्यूब ले ली, दो ट्यूब लेने के बाद उसमें एंटी ए और एंटी बी डाला, जिसमें लेबल भी कर दिया, जिसमें एंटी ए डाला था उसमें ए लेबल कर दिया, जिसमें एंटी बी डाला उसमें बी लेबल कर दिया। और फिर उन दोनों एंटीजन को क्या किया आपने, उन दोनों एंटीजन के अंदर आ, जो सैंपल है आपका सेल सस्पेंशन का, वो एक एक ड्रॉप डाला और एक एक ड्रॉप डालने के बाद आपने क्या किया, उसको 3000 आरपीएम पे सेंट्रीफ्यूज कर दिया। जैसे ही सेंट्रीफ्यूज किया 3000 आरपीएम पे 15 सेकंड के लिए, आपका एग्लूटिनेशन शो होगा अगर वो रिएक्टिव है, और अगर नॉन रिएक्टिव है तो एग्लूटिनेशन शो नहीं होगा। ये है वो डायग्राम कैसा आपको दिखाई देगा आपकी स्क्रीन पे। हाँ भाई, कौन एक्सप्लेन करेगा इस चार्ट को? अंजलि
Yes sir.
एक्सप्लेन करो इस चार्ट को। माइक हेडफोन निकाल लो अंजलि, थोड़ा सा जो नॉइज है वो कम हो जाएगी, फोन के माइक से खाली यूज करें। हाँ अब ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट आवाज आ रही है। बताएं।
Sir इसमें सर मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा।
<laughs> चलो कोई बात नहीं, अपना हेडफोन लगा के सुनो और मैं समझा रहा हूँ। अब आ जाओ, इसमें आप देख रहे होगे दो पार्ट आप देख रहे हो, एक देख रहे हो रेसिपिएंट ब्लड और reaction with the donor blood, यानी ये रिएक्शन है और ये उसका रेसिपिएंट का सैंपल का टाइप है, यानी A B O antigen, A B O antibody, A B O type, ठीक है। तो एंटीजन में ए बी ओ में नन है, इसमें आपका ए और बी एंटीजन दोनों प्रेजेंट है और टाइप हो गया है। अब एंटीबॉडी अगर दोनों ए और बी प्रेजेंट है और टाइप हो गया ओ, क्योंकि एंटीबॉडी क्या है दोनों प्रेजेंट है तो टाइप ओ हो गया यहाँ पे। अब डोनर का जो सेल है वो लिया, तो यहाँ पे देखो जब रिएक्शन हो रहा है, जब कंपेटेबल है तो इस ब्राउन कलर के शेड से है, और जो नॉन कंपेटेबल है तो इसमें ब्राउन और पिंक कलर का कुछ आपको देखने को दिख जाएगा। तो अब ट्यूब्स देखते हैं हम लोग कि भाई डोनर अगर टाइप ओ है, ओ सेल टाइप है, तो क्या हो रहा है, तो इसमें रिएक्शन नहीं हो रही है, यानी ये कॉम्पेटेबल है, यानी ओ डोनर वाला ओ वाले को दे पा रहा है। अब डोनर अगर ए है तो ओ वाले को नहीं दे पा रहा है, देखो ओ को नहीं दे पा रहा, बी वाले को भी नहीं दे पा रहा और ए बी वाले को नहीं दे पा रहा। क्लियर हो गया? ओ वाला जो है ये हो गया जिसको लेना है, ठीक है, ये वाला पार्ट जो लेजर से मैं अभी नोट कर रहा हूं, ये हो गया लेने वाला, यानी A O blood group, A blood group, B blood group और ए बी ब्लड ग्रुप का जो बंदा होगा वो किस किस से ले पा रहा है, तो उसमें रिएक्शन दिखाई हुई है, तो टेबल के थ्रू दिखाई है। तो कैसे दिखाई है, ओ वाला जो है वो किसको दे पा रहा है, सिर्फ और सिर्फ ओ वाले को दे पा रहा है, बाकी ए वाले को, बी वाले को या ए बी वाले को रिएक्शन इसमें हो रही है, यानी नॉन कंपेटेबल हो जा रहा है। क्लियर हो गया बात? ठीक है। अब आ जाते हैं कि भाई ब्लड ग्रुप टाइप ए वाला है जिसके अंदर एंटीबॉडी बी प्रेजेंट है और एंटीजन ए प्रेजेंट है, और डोनर की बात की जाए तो ओ वाला क्या है भाई दे पा रहा है, आराम से दे पा रहा है, बिल्कुल इजीली दे पा रहा है, ठीक है। ए वाले को भी यहां दे पा रहा है। अब यहां देखोगे बी वाले को नहीं दे पा रहा है, क्यों? क्योंकि यहां पे क्या है आपका ब्लड ग्रुप जो है वो ए है, तो क्या हो गया बी वाला डोनर नहीं दे पा रहा, ए बी वाला डोनर भी नहीं दे पा रहा है। बात क्लियर हो गई, समझ में आई? नहीं आए तो पूछ लेना,
जी सर।
ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहां देखो भाई ब्लड ग्रुप है हमारा बी जिसके अंदर एंटीबॉडी प्रेजेंट है ए और एंटीजन प्रेजेंट है बी। तो अब यहां डोनर में देखो डोनर कौन कौन सा दे पा रहा है, तो ओ वाला तो यहां भी दे पा रहा है, आस, आसान आसानी से दे रहा है बी वाले को, लेकिन ए वाला यहां बी वाले को नहीं दे पा रहा है, वहीं बी वाला बी वाले को दे पा रहा है। देखो यहां पे भी रिएक्शन कोई दिक्कत नहीं आ रही है, कॉम्पेटेबल दिखाई दे रहा है, और ए बी वाला बी वाले को नहीं दे पा रहा है क्योंकि यहां पे क्या है नॉन कंपेटेबिलिटी दिखाई दे रही है, आपका क्लंपिंग्स दिखाई दे रहा है इस वाले पार्ट में, ठीक है। अब आगे आ जाओ भाई, ब्लड ग्रुप है हमारा ए बी जिसके अंदर एंटीबॉडी कोई भी प्रेजेंट नहीं है, लेकिन एंटीजन ए और एंटीजन बी दोनों प्रेजेंट है। अब यहां देखो सब कोई दे पा रहा है, यहां ओ वाला भी दे रहा है, बी वा, ए वाला भी दे रहा है, बी वाला भी दे रहा है, ए बी वाला भी दे रहा है। बोलो ये चार्ट समझ में आया?
Yes sir.
बोलो पढ़ाई बाबा की जय। <laughs> शुक्र है समझ में आ रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आ जाते हैं रिवर्स ग्रुपिंग। अभी आपने देखा फॉरवर्ड ग्रुपिंग, फॉरवर्ड ग्रुपिंग में कैसे किया था, अब आ जाते हैं रिवर्स ग्रुपिंग यानी उल्टी ग्रुपिंग। तो अब क्या करना है, दो टेस्ट ट्यूब लेनी है जिसको मार्क करना है ए और बी से। तो इसमें लिखा क्या है, पहले हम इंग्लिश पढ़ देते हैं, इंग्लिश भी जरूरी है। Level two tube, uh, test tube with the specimen identifying information, patient name and ident-, uh, identification number, lab number tube A and one tube B, यानी दो ट्यूब आपको लेनी है जिसको ए और बी से, यानी स्मॉल ए और स्मॉल बी से आपको लिखना है, क्योंकि इससे पहले आपने कैपिटल ए और कैपिटल बी यूज किया था। और उसके बाद स्टेप टू क्या बोल रहा है, तो place two drop of specimen serum और प्लाज्मा इनटू ईच ट्यूब, यानी आपको सीरम या प्लाज्मा दोनों में से कुछ भी आप ले सकते हैं, दो ड्रॉप उस ट्यूब में आप डालोगे, ठीक है, दोनों में ए और बी में भी। और उसके बाद क्या, add one drop of A I RBC reagent. अब जो ए आई आरबीसी रिएजेंट है आपने क्या किया, ट्यूब ए में डाला, and one drop of B RBC reagent in B, ठीक है, आपने बी में डाला। अब ये ए आई आरबीसी या फिर बी आरबीसी है क्या, अब ये जानना है, ठीक है। तो इसमें हम क्या डाल रहे हैं, इसमें डाल रहे हैं हम क्या चीज, प्लाज्मा या सीरम, यानी एंटीबॉडी वाला पार्ट डाल रहे हैं, और उसके बाद हम उसमें एंटीजन वाला पार्ट यानी आरबीसी डाल रहे हैं, बेसिकली ए और बी आरबीसी जो होते हैं वो डाल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद क्या किया आपने, फिर आपने किया उसको शेक मिक्स किया, फिर वही पंद्रह सेकंड के लिए तीन हजार आरपीएम पे उसको आपने रोटेट किया, फिर आपने एग्लूटिनेशन देखा कि एग्लूटिनेशन हो रही है कि नहीं हो रही है। अब ये समझो इसका third point, third point most important है रिवर्स ग्रुपिंग में। जो फॉरवर्ड ग्रुपिंग थी इसमें क्या था, आपने एक सेल सस्पेंशन बनाया था, सेल सस्पेंशन पेशेंट का ही था, और फिर डोनर के आपने क्या किया था, डोनर का सीरम ऐड करके उसमें एग्लूटिनेशन चेक किया था, ठीक है। और वहीं बहरहाल रिवर्स में क्या कर रहे थे आप, रिवर्स में जो आप चेक कर रहे हो वो क्या कर रहे हो, वो आप चेक कर रहे हो कि आपने जो स-, अ, पेशेंट है उसका अब लिया है प्लाज्मा या सीरम, और जो डोनर है उसका लिया है सेल। अब ये देखो इंटरप्रिटेशन और guideline agglutination reaction, guiding agglutination reaction कैसी होगी, इतना पार्ट समझ में आ गया ना अभी तक का रिवर्स ग्रुपिंग का?
जी सर।
चलो कोई और जिसको ना समझ में आया हो?
चलो कोई नहीं है, ठीक है। इंटरप्रिटेशन की बात कर लें तो प्रेजेंस ऑफ एग्लूटिनेशन और haemolysis is a positive result. अगर हीमोलाइसिस हो जाता है या एग्लूटिनेशन होता है तो वो पॉजिटिव रिजल्ट है। और वहीं पर smooth cell suspension after the bottom of the substance is negative result, यानी अगर कोई भी कुछ रिएक्शन नहीं होता है तो वो क्या है, नेगेटिव रहेगा। Guarding agglutination reaction, sorry grading, sorry mistaken, grading agglutination reaction. तो ग्रेडिंग में क्या है, a reaction result obtain in a group is a grade of, grade as follows. तो सबसे पहला जो ग्रेड दिया जाता है वो H haemolysis, this is a positive result. O non agglutination, only a smooth suspension, 1% में slow, uh, small clumps suspend for free cells, यानी कुछ, uh, छोटे-छोटे, uh, आपको क्लम्प्स दिखाई दे रहे हैं। फिर प्लस टू में जाएगा मैनी स्मॉल क्लम्प्स, फिर प्लस थ्री में जाएगा two to three clumps no free cells, फिर फोर में जाएगा a big big clump no free cell. ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये दिखाई देगा। बेसिकली है क्या, इसको एक आसान भाषा में बिल्कुल कोशिश करता हूं मैं समझाने की, फिर इसे समझो। आपने क्या किया, आपने पेशेंट का सीरम या प्लाज्मा ले लिया, ठीक है, और फिर वो लेने के बाद आपने क्या किया, आपने जो डोनर है उसके ले लिए ब्लड सेल्स, ठीक है, ब्लड सेल लिया। अब आपने क्या किया, उसका ब्लड सेल आपने दो ट्यूब में डाल दिया, ठीक है, जिसमें आपका ए और बी मार्क्ड है। अब आपने उसको जब सेंट्रीफ्यूज करके चेक किया तो आपको ये पता लगा कि भाई किसमें एग्लूटिनेशन क्लंपिंग्स हो रही है और किसमें नहीं हो रही है, और हो भी रही है तो कितने लेवल की हो रही है, कितनी ज्यादा दिखाई दे रही है, वो आपने देखा। ठीक है, तो ये था आपका फॉरवर्ड ग्रुपिंग और रिवर्स ग्रुपिंग का एक स्लाइड मेथड के थ्रू कि भाई कैसे किया जाता है आपका ब्लड ग्रुप टेस्ट, किसके अंदर, ब्लड बैंक के अंदर, कैसे एंटीजन कैसे एंटीबॉडीज आपस में कंबाइन करते हैं। आज की क्लास के लिए इतना ही। <laughs> थक गया मैं भी आज, काफी लंबी क्लास हो गई, कंटिन्यू बोलना कोई मजाक की बात नहीं लगी। आज मुझे काफी टाइम बाद एक लंबा टॉपिक मिला पढ़ाने के लिए, मुझे तो खैर बहुत मजा आया पढ़ाने में। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगा होगा और ये वीडियो आपकी जो क्लास वीडियो है बहुत इंफॉर्मेटिव रहेगी आपके लिए। साथ ही साथ में आप एक ब्लड बैंकिंग का पार्ट सीख पाएंगे। आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू।